हेलो फ्रेंज आज में मेरा अलमंड में पटिलेजर याड़ करने जा रहा हूं तो चाब लोगों से भी शिज़र कर लूँ देखें मेरा ये डो अलमंड का प्लांटें ये मेरून वाला ये मेरून वाला है और ये ये यलो वाला तो फ्रेंज सब्सक्राइब में पहले मैं इसमें गुड़ाई कर लेता हूं इसको आग 15-20 दिन में एक बर गुड़ाई जरूर करें क्योंकि इस जड़ को आक्सिजन मिलता रहेगा इसका रूट तूच जाएगा तो कोई बात नहीं है बना इसको गुड़ाई जरूर की जाएगा और जितना विट्स निकल है उसको निकाल ली जाएगा इसको मैं गुड़ाई कर लेता हूं मैं गुड़ाई कर लिया इसको मित्ति को थोड़ा सा साइड की जाएगा राउंड करके और इसका मैं कितना खर पतवार है इसको मैं निकाल लेता हूं इसमें मैं बर्मी कमपोस्ट एड़ कर रहा हूं मैंने इसको पहले गुड़ाई किया था अब इसमें बर्मी कमपोस्ट एड़ कर रहा हूं प्रेंज और इसमें जो सबसे इंपोर्टन है आप मैं इसमें फ़र्मी कमपोस्ट के साथ थोड़ा सा यह पोटासिव इसमें एड़ कर रहा हूं ज्यादा नहीं अब इसमें भी मैं सेम चीज दोहराऊंगा इसमें बर्मी कमपोस्ट इसको चारो और रहा देंगे इसमें भी मैं पोटास दोंगा लखिया यह थोड़ा सा बड़ा प्लांत है तो इसमें थोड़ा सा जाड़ा इसमें देंगे अब हम इसको मिट्टी से धाग देते हैं इसको भी चलिए अब हम इसमें पानी डाल देते हैं प्रेंस अब लोगों कैसे लगा है यह विडियो लीज like किजाएगा comment किजाएगा share किजाएगा thank you